राहुल और प्रियंका एकजुट हैं, वो बिल्कुल पिलर्स हैं और कभी भी उनके बीच में कोई अंतर नहीं होगी। वो मतलब कि अपनी जान दे देंगे एक दूसरे के लिए, पर कभी भी कोई गलत ऐसे है ही नहीं। मैं मैं, मैं गारंटी दे सकता हूँ, अपना खून बहा सकता हूँ उसमें कि कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं कि राहुल और प्रियंका में कोई भी इशू हो।
परिवार के अंदर कुछ चल रहा है, राहुल प्रियंका के अंदर कुछ चल रहा है, दोनों के समझौता या फिर दोनों की जो एक सोच है वो नहीं मैच मैच कर पा रही है, ऐसा है क्या?
देखिए, अभी भी मेरे ऊपर उन्होंने लगाया कि रॉबर्ट को टिकट नहीं मिला और देखो वो ऐसे बैठा हुआ है जैसे रिपब्लिक और टाइम्स नाउ वगैरह ऐसे चलाते हैं, इसलिए मैं उनसे कभी बात ही नहीं करता हूँ। वो मेरे दफ्तर के बाहर होते हैं हमेशा। 2011 से जब मेरे ऊपर उन्होंने आरोप लगाए उस टाइम भी मैंने उनको दिए कुछ सही इन्फॉर्मेशन दिया कि यार ये है जो असलियत है। उन्होंने कहा हमारे ऊपर इतनी प्रेशर है, हम डाल ही नहीं सकते। और आज वो मेरे दर पे हैं कि सर इंटरव्यू चाहिए आपके साथ, पर मैंने कहा आप लोगों के साथ इंटरव्यू नहीं करता हूँ क्योंकि आपने गलत ही किया, चाहे जो भी प्रेशर है आपने गलत ही किया। तो देखिए, अभी वो है कि टिकट नहीं मिला, ना कोई पावर, ना कोई ऐसी पोजीशन, ना कोई हमें कोई ऐसी चीज़ से मेरी कोई ऐसी इच्छा नहीं है। लोगों की इच्छा थी कि मैं लड़ूं और उनके लिए लड़ूं, और मैं बहुत खुश हूं कि शौरी जी वहाँ हैं और राहुल रायबरेली में हैं, और राहुल और प्रियंका एकजुट हैं, वो बिल्कुल पिलर्स हैं और कभी भी उनके बीच में कोई अंतर नहीं होगी और वो मतलब कि अपनी जान दे देंगे एक दूसरे के लिए, पर कभी भी कोई गलत ऐसे है ही नहीं। मैं, मैं, मैं गारंटी दे सकता हूँ, अपना खून बहा सकता हूँ उसमें कि कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं कि राहुल और प्रियंका में कोई भी इशू हो।